LALU Yadav और उनके परिवार की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गई हैं। बेनामी सौदे संशोधन कानून के तहत आयकर विभाग ने लालू की बेटी मीसा भारती और उनके पति शैलेष कुमार के एक फार्म हाउस को अटैच कर लिया है। ये फार्म हाउस दिल्ली के सैनिक फार्म इलाके में मौजूद है और इसे एक shell company KHK holding private limited के नाम से 15 करोड़ में खरीदा गया था। परेशानी यहीं खत्म नहीं हो जाती। RJD सुप्रीमो LALU YADAV और उनके परिवार की दिल्ली और बिहार की कई और संपत्तियों से उन्हें हाथ धोना पड़ सकता है। आयकर विभाग ने खुद इस बात को माना है कि बेनामी सौदे संशोधन कानून के तहत लालू परिवार की 17 संपत्तियों को तात्कालिक रूप से अटैच कर लिया गया है। इनकी कुल कीमत 128 करोड़ रुपए बताई जा रही है। अटैच किए जाने के बाद आयकर विभाग इन पर अपना कब्जा कर सकेगा। बताया जा रहा है कि LALU YADAV ने UPA सरकार के दौरान रेल मंत्री रहते हुए इन संपत्तियों को खरीदा था। शेल कंपनियों के जरिए इन संपत्तियों को खरीदा गया और बाद में इन्हें लालू की पत्नी, बेटी, दामाद और बेटों के नाम से ट्रांसफर कर दिया गया था। दिल्ली से आरती पांडे, Navodaya Times.